Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल टेक संडिल्या में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने भी एक नया laptop लिया है और आपको laptop लिए हुए कुछ ही महीने हुए हैं या कुछ ही साल हुए हैं और आप उसके स्पीड से बिल्कुल परेशान हो चुके हैं, एनॉयड हो चुके हैं, जैसा कि मैं हो चुका था। और मैंने भी बहुत सारे रिसर्च किए, बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस देखी, बहुत सारे सेटिंग किए, सेटिंग कर करके मैं थक गया, लेकिन मेरा laptop Fast नहीं हुआ। यहाँ तक कि मैंने उसे हार्ड रीसेट भी किया, लेकिन फिर भी काम नहीं बना। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आपका काम कैसे बन सकता है, आपका laptop बिल्कुल चुटकियों में Fast हो सकता है। बस ये एक छोटी सी सेटिंग करनी है जो कि आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले ये छोटी सी सेटिंग क्या है जानने के लिए आपको कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना। अगर आपको कंट्रोल पैनल डेस्कटॉप पे नहीं शो हो रहा है तो आप टाइप और सर्च हेयर बार पे जा सकते हैं। यहाँ पे आप कंट्रोल पैनल लिख सकते हैं, C O N T R O L, और ये देखिए कंट्रोल पैनल आ चुका है। आपको इसको ओपन कर लेना है। कई बार क्या होता है कि हम काम करते रहते हैं और laptop स्लो होता है, तो बहुत सारी चीज़ें मतलब डिस्टर्बेंस हो जाती है, बहुत प्रॉब्लम होती है। कभी-कभी आपको इतना गुस्सा आता है कि मन करता है laptop ही फेंक दूँ। <laughs> तो चलिए आपको यहाँ पे पावर ऑप्शन पे आ जाना है। अगर आपका यहाँ से ये स्मॉल आइकन पे होगा तो आपको यहाँ से लार्ज आइकन पे क्लिक कर लेना, ठीक है। और यहाँ से आपको पावर ऑप्शन में आ जाना है। पावर ऑप्शन में आने के बाद इस सेटिंग को करने के बाद आपका बिल्कुल Fast हो जाएगा सिस्टम, आप बिल्कुल टेंशन मत लो। और नहीं होगा तो फिर तो आपका भाई है ही। यहाँ से आपको चेंज प्लान सेटिंग पे क्लिक करना है और चेंज एडवांस पावर सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर एक हार्ड डिस्क का ऑप्शन दिखेगा, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए turn off hard disk after, on battery पे भी नेवर मैंने कर रखा है और प्लग्ड इन पे भी नेवर कर रखा है। अगर आप में कुछ और है तो आप भी इसे नेवर पे सेट कर लें, क्योंकि इस पे अगर आप टाइम लिमिट सेट करते हैं जैसे 10 मिनट या 5 मिनट अगर आप कंपनी लगा कर देती है बैटरी को सेव करने के लिए ताकि आपका laptop ज़्यादा से ज़्यादा बैटरी बैकअप दे सके, और ज़्यादा से ज़्यादा बैटरी बैकअप देने के चक्कर में ये होता है कि आपके laptop का परफॉर्मेंस स्लो डाउन हो जाता है या आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस स्लो डाउन हो जाता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जैसे यहाँ पे 10 5 कुछ भी लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपको इसको बिल्कुल इरेज कर देना और यहाँ पे ज़ीरो कर देना है। जैसे ही आप ज़ीरो करके यहाँ से अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक नेवर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये नेवर हो चुका है, ठीक है। और नेवर होने के बाद ये क्या होगा कि आपकी हार्ड डिस्क ऑटोमेटिक ऑन रहेगी और ये आपकी हार्ड डिस्क को भी नुकसान पहुंचाता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने 10 मिनट सेट कर दिया, 10 मिनट आपकी laptop ऑन हुआ, 10 मिनट हुआ और हार्ड डिस्क बंद हो गया। फिर थोड़ी देर बाद जब आप जैसे ही this PC खोलोगे, अपने हार्ड डिस्क की पार्टीशन खोलोगे, जैसे लोकल डिस्क सी खोलोगे, डी खोलोगे, तो फिर से आपकी हार्ड डिस्क चालू होगी, उसमें कुछ पाँच दस मिली सेकेंड का टाइम लगेगा। तो इससे आपकी हार्ड डिस्क को भी नुकसान पहुंचता है दोस्तों। जैसे कि कोई भी चीज़ बार बार बंद होगी, बार बार चालू होगी, तो उसको नुकसान तो पहुंचेगा ही। और मेरे ख्याल से ये बहुत ज़्यादा ही पावर कंजम्पशन करती है। जैसे कि आप बार बार आप क्लिक करते हो, बार बार वो चालू होती है, बार बार बंद होती है, तो चालू बंद होने के क्रम में बहुत ज़्यादा पावर का कंजम्पशन होता है। तो आपको यहाँ से इसको नेवर कर देना है, ऑन बैटरी को, और प्लग्ड इन को भी नेवर कर देना है। जीरो करेंगे तो ये ऑटोमेटिक नेवर हो जाएगा। यहाँ से आपको अप्लाई कर देना है, यहाँ से ओके कर देना है। उसके बाद आपको सारी टैब को क्लोज़ कर लेना है और आपको यहाँ पावर ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ से आपको सिस्टम को एक फ्रेश रीस्टार्ट देना है। रीस्टार्ट देने के बाद आप खुद देख पाएंगे कि पहले में और अब में क्या फ़र्क है, Pc Fast हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।